नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। अगर आप भारत से अपने पड़ोसी देश bhutan जाना चाहते हैं तो आज हम आपको बताएंगे कि bus द्वारा यहां कैसे पहुंचा जा सकता है। वैसे तो आप इस देश में फ़्लाइट द्वारा पहुंच सकते हैं, लेकिन बाय रोड भी यहां पहुंचने की सुविधा उपलब्ध है। आपको बता दें कि bhutan से भारत का सबसे निकटतम शहर है फुत्शेंगलिंग, और अगर आपको यहाँ पहुँचना है तो भारत के पश्चिम बंगाल का जयगांव इससे सीमा शेयर करता है। तो आप जयगांव पहुँच जाएं और वहाँ से आप bhutan की यात्रा शुरू कर सकते हैं। लेकिन अगर आप bus के द्वारा जाना चाहते हैं तो आप कलकत्ता से bus पकड़ सकते हैं। कोलकाता से अगर आप bus पकड़ेंगे तो आपको इसके लिए छः सौ तिरपन रुपये देने होंगे और यह bus आपको फुएटशोलिंग पहुंचा देगी और वहां से आप आगे के लिए कोई भी टैक्सी या टूरिज़्म पैकेज ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि इस bus का किराया कितना है, तो आपको बता दें कि इस bus का किराया छः सौ तिरपन रुपये के आसपास बताया जाता है और यह bus मंगलवार, बृहस्पतिवार और शनिवार को चलती है। आपको बता दें कि जयगांव से फुत्शेलोंग तक का रास्ता पाँच से छः घंटे का है और इसके लिए आप एक सौ अस्सी रुपये देंगे। लेकिन अगर आप कोलकाता से जा रहे हैं तो इसके लिए आपको बाईस घंटे तीस मिनट का समय लगेगा। तो ऐसे में आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कहाँ से bus पकड़नी है। bhutan और भारत के बीच में आसानी से travel किया जा सकता है, तो ऐसे में अगर आप bhutan के प्राकृतिक नज़ारों का लुत्फ उठाना चाहते हैं तो आप आसानी से bhutan जा सकते हैं। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।